पशुपत्ति व्रत को समझ लेना कई माता हैं गल्टी करती हैं कई माता हैं व्रत को नई-ने तरह से करती हैं कोई कुछ बताता है कोई कुछ बताता है कोई कुछ बताता है उस व्रत को आप समझ लीजिए पशुपत्ति व्रत पशुपत्ति व्रत पांच सुम्बार का होता है कितने सुंबर होते हैं? अच्छे से समझ लेना, पास सुंबर का बरत है? अज श्रीमिका दिन आप लोग अच्छे से समझ लोगे, तो आपको फिर कोई ये न ये होगा कि मिने बरत पर रहा और मेरा काम क्यों नहीं होगा? उसमें अपने को अपनी गलती जाकन है कि गलती का होथ Shukati Pras 15 ॉपार का होता है बीच में किसी द filmmakers रिजेदि पड़ जाय ही उял कोई पीछ पड़ गई या कोई तेहवार पड़ गया कोई नौरांतरी का व्रत कर रहे हो या कोई केवार का वरत कर रहे हो या को तीधी का वरत कर रहे हो और उस दिल सौंबार पड़ गया अब आपने विचार करा कि मेरा अश्युपती का भी करते हैं पर सांथ में तीच का भी भ्रत है तो कौन सा ब्रत करूं में तो उस समय पर आपको पशुपती ब्रत छोड़े mother करने के लिए जब आप निश्चित करें कि मुझे इस पुम्बाल से पशुपतिनात के बरत करना है जीजियों भाईयों ज्यान रखना उस दिन सुभा इस्तनान करने के वाद में बड़े प्रेम से पूजन की ठाली लगा लो उसमें चंदन अभीर धुलाल जो भी आप रखना चाहें रूली चावल मूली जनेव पंचाम्रत चाहो तो अलग अलग लग ले जाओ चाहो तो एक स आउस मिला कर लेगा तो अधावान शंकर की पूजन करो सुभा के समय पर और शिवजी का पूजन करकर अराधना करता भगवान संफर से प्रत्थना करो हे शिवजी हे ओगरदानी हे त्रकालदर्शी अभीनाशी आज से मैंने पशुपति प्रारम करें बाबा मेरा ये ब्र रही हूं आप स्विकार करना बाबा को निमेदन करना पूजन का समान थाली में उतना लेकर जाना कि सुबह भी काम आजाए और शाम को भी काम आजाए अलग से पूजन का साहित्य हमें शाम को अलग से नहीं रखते थाली में उतना ही रखते ले जाओ जितना सुबह भी काम आ दिये रखकर मिठा ले जाकर मंदिर में पूजन करो स्हाम को इस्नान कराने की जरूट नहीं पंचामत इस्थ नहीं है, सैम को तो क्यवाल Dannya चीता दे दो, पंचामत की जिता दे दो, बाबा कीूजन करो पूजन करकर परशाथ के पहले तीन हिस्से करने के बाद फिर आप आप दिया लगाई पिर बाबा को कितने दिया लगाना है जम के बोलो पांच दिया लगाना है आपको शंकर भगवान पांच दिया लगाई है एक एक दिया जलाते जाएं और शंकर भगवान से पहले ऐकी बात कहते हैं, पाउंस दिये पूरे हो जाएं, छटा दिया जाला ना नहीं है उसको फाली में बापिस रके लेना बोर परशाथ दो हिस्ते मंदर में छोड़ना है एक हिस्ता फाली में रखके ले आना, पूजन करकर बाबा कुनिवधन करकर बापिस आईerving जब घर में प्रवेश्ट करो, सीधे हाथ की और घर में अंदर जाते समय, अपना जो राइट हैंड हो, उस और बेठो, और बेठने के बाद उस दिये को प्रगड कर लो, प्रजुलित कर लो, वहाँ पर भी शिव जी से प्राथना करो, हमारा ये कारे है, सफल करिएगा, अपर ले कर आएगा, उस परशाद में से किसी को नहीं देना है, अकेले खाने, उतना ही परशाद ले कर जाना, जितना खब जाओ, छोड़न भी नहीं, सब से प्रशाद खाईए, उसके बाद में भोजन कर लो, इस ब्रत में सुबह आप फलहार कर सकते हो श्राम को भोजन कर सकते हो भोजन में ये ज़रूरी नहीं है कि मीठा ही खाना है नमकिन भोजन भी कर सकते हो बस मीठा कब खाना है जब परशाद का एक हिस्सा लेकर आओ तो एक हिस्सा आप खाओ उसके बाद में जब भोजन करो तो नमक का करो, वई मननहि मेरची का करो, पर उसमें दिखावा ना करूए, और भोजन करें इससे पाचवा ज़ग सुम्बा राजाए, बीच में अगर कोई सुम्बा छूट भी जाए, तो बरत करना पूजन मत करना, और जब पाच्वा ब्रत रहे तो उस पाच्वे ब्रत में जब सुवे पूजन करो तो शाम को भगवान कर एक स्वाट या तो चावल के दाने मूं के दाने या बेल पत्र या फूल की पत्ती जो भी एक स्वाट चड़ा सकते हो भगवान को चड़ा कर एक श्रीफल ग्यारा रूपे उस पे रख कर शिवजी से निवेदन करकर घर पर आजाईए दिया लगाईए और बावास से निवेदन करकर परिशाच पाईए अगर नियम से कर लिया तो मेरा विश्वास करता है पांच सुम्बर के अंदर ही आपका का हो जाएगा पांचasisक पोजो गये दिए काई मुट ही आ उस्था कर दोर स्भी ही जैए कार वासरे अग्यारा यू यूआ यू बट बस फ्दी दिए ने अंनिए अ जनर्वाना ही ऐ है को जगए यू ऩो मैं हूँ मर्सेयरे तो